हलो दोस्तो आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी में दोस्तो आज मैं आप सब के लिए एक बहुत ही महत्वपून टॉपिक लेके आई हूँ आज मैं बताने वाली हूँ अंजीर के फाइदे आईए जानते हैं इसके बारे में अंजीर एक ऐसा फल है जो खाने में बहुती स्वादिस्ट है अंजीर खाने में जितना स्वादिस्ट है उससे ज़्यादा इसमें गुण है यदि आप रोज अंजीर खाते हैं तो आपको अनेको हेल्थ बेनिफिट्स मिलेंगे आज मैं आपको अंजीर के फायदों के बारे में बताऊंगी काफी बैक्तियों ने अंजीर के गुण से लाब लिया है आप भी अंजीर से लाब उठा सके ये ही हमारा परियास है हमें उमीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आएगी अंजीर के फायदे पाचन शक्ति मजबूत करे और कबज को दूर करे अंजीर में फाइबर अधिक मातरा में बाया जाता है फाइबर अधिक होने से ये कबज को जड़ से खत्म करता है यदी आप अंजीर को रोज सेवन करेंगे तो आपको पेट से समन्दित रोग दुखी नहीं करेंगे और पेट साप रहेगा कबज और गैस जैसे रोग आपसे कोसद दूर रहेंगे यदि आपका पेट सही है, खाना सही पच्चता है, तो आपको कभी कोई रोग नहीं हो सकता अंजीर मोटापा तेजी से कम करता है, अंजीर में फाइवर तो अधिक होता ही है, साथ में इसमें फैट भी काफी कम होता है इसलिए ये आपका वचन जल्दी कम करेगा और आपको ताकत भी देगा, कमजोरी दूर रहेगी उच्च रक्त चाप को जड़ से खत्र करे, यदि आप नियमीत अंजीर का सेवन कर रहे हैं तो आप उच्च रक्त चाप जैसे रोग को हमेशा के लिए दूर रख सकते हैं और यदि आपको उच्च रक्त चाप नहीं है तो भी आप इसका सेवन कीजिए, आपको काफी लाब होगा, भविश में कभी रक्त चाप की समस्या नहीं होगी अंजीर दिल को तंदरुस्त रखे, इसमें उच्च मात्रा में ऐसे गुड़ होते हैं जो आपकी रक्त कोशिकाओं को स्वस्त बनाए रखते हैं और दिल से सम्मंदित रोगों को नहीं पनपने देते, इसलिए दिल के रोग आप से दूर रहते हैं हट्डियों की मजबूती के लिए फाइदे मन यदि आप रोज ये खाते हैं तो आपकी हट्डियां मजबूत रहेंगी एक अंजीर में 3% कैल्सियम होता है और ये कैल्सियम आपकी हट्डियों को अधिक सकती परदान करेगा इसलिए रोज इसे खाईए गर्भा वस्ता के कबज को दूर करें जैसा कि मैंने आपको बताया है कि इसमें फाइबर ज्यादा होने के कारण पेट के रोगों को दूर रखता है यदि गर्ववती महिलाओं को इसका सेवन कराया जाए तो गर्भा वस्ता के दौरान होने वाली कबज को जड़ से खत्म किया जा सकता है और शिशु का स्वास्त भी अच्छा होगा अंजीर का तासिर गर्म और ठंडी यदि आप इसको सुखा खाएंगे तो इसकी तासिर गर्म होगी यदि इसको राद भर भिगोंगे और उसके बाद खाएंगे तो इसकी तासिर ठंडी हो जाएगी खांसी को रखे दूर यदि कर खाईए और खासी में आराम पाईए जल्दी आपके खासी ठीक भी हो जाएगे घाव होने पर अंजीर का परियोग यदि आपको घाव हो गया है तो आप ये परियोग कीजिए आपको अच्छा फायदा होगा दूद में सुखे अंजीर को पीस कर पेस्ट बना ले और घाव पर लगा ले इसके घरेलू उपचार से जल्दी ही घाव भर जाएगा सूजन में भी परियोग किया जा सकता है यदि गले में सूजन हो गई है तो इसका काड़ा बनाईए और इसे पीजिए जल्दी ही सूजन ठीक होगी यदि जीप पर सूजन है तो इसको अच्छे से पी और उपर से दूद पिए आपको काफी फाइदा होगा कमजोरी जल्दी ही खत्म होगी और आपको ताकत मिलेगी सुगर यानि की मधुमे में भी बहुत ही फाइदेमंद है यदि आपको सुगर है तो आप इसको खाईए आपको विशेश लाब मिलेगा इसके परियोग से आप आपको मधुमे को दूर करने में आसानी होगी अस्तमा में फाइदे दमे के रोगी के लिए ये अंजीर काफी फाइदेमंद है रोज इसे खाईए और दमा जैसे रोगों को भी दूर रखिए उमेद करती हूं दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी अग लाइक करें कामेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परिशानी का हल डोन रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स कर सकते हैं दोस्तों हमारे चनल हेल्थटिपों हिंडी को सब्सक्राइब करना को भूले हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्ल रहे, खुश रहे, थैंक यू